इस तस्वीर को गौर से देख लीजिए। यह है शेड्यूल कास्ट से आने वाले झारखंड के देवघर के कलेक्टर आईएएस मंजूनाथ, और दूसरी तरफ तीन बड़े ब्राह्मण समाज के एमपी और कानून को धज्जियां उड़ाने वाले लोग हैं, Nishikant Dubey, उसके बाद Kapil Mishra और Manoj Tiwari. ये लोग झारखंड गए थे हिंदू मुस्लिम का मुद्दा गरमाने। वो तो नहीं गरमाया, लेकिन केस इन पर दर्ज हो गया है। दरअसल देवघर एयरपोर्ट पर ये लोग गए और एटीसी में घुस गए, अपने बच्चों के साथ Nishikant Dubey घुस गए। और शाम में वहां जो कानून था कि टेक ऑफ नहीं कर सकते हैं आप, इन्होंने अपने चार्टर्ड प्लेन को कहा कि टेक ऑफ कराना होगा। इसके बाद इन पर एफआईआर दर्ज हुआ। उसके बाद ये सरेआम एक आईएएस को धमकी देने लगे। सोशल मीडिया पर वॉर छिड़ा हुआ है। लेकिन आप सोचिए कि इस देश में जिस दिन एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी के लोग तन कर खड़े हो गए, संविधान को साक्षी मानकर, संविधान को आगे रखकर अपने हक अधिकार और कर्तव्य का पालन करने लगे, उस दिन इन तमाम ऐसे जातिवादी मनुवादियों की हेकड़ी निकल जाएगी। Nishikant Dubey ने एक के बाद एक कई आरोप लगाए, कहा कि आप मुख्यमंत्री के चाटुकार हैं, आप दलाल हैं, मुख्यमंत्री के इशारे पर काम करते हैं। सोचिए, अगर इस लिहाज से यह सही है तो देश के ज्यादातर राज्यों में BJP की सरकार है, केंद्र की सरकार है, इसका मतलब सारा आईएएस आईपीएस उनके अंदर काम करता है। सच्चाई तो यह है, लेकिन मैं फिर कह रहा हूं, इस देश के जो एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी के लोग हैं वो नियम कानून को मानते हैं, वो ईमानदारी से अपना काम करना जानते हैं। और मंजूनाथ ने लगातार बहुत ही शालीन भाषा में Nishikant Dubey को, Manoj Tiwari को और Kapil Mishra जैसे लोगों को समझाया कि आप कानून हाथ में नहीं ले सकते हैं। सोचिए, दिलीप मंडल लगातार इस पर कैंपेन चला रहे हैं, अरेस्ट Nishikant Dubey. Nishikant Dubey पर गंभीर आरोप है, अपने बच्चों के साथ वो एटीसी में घुस गए थे, जिसमें प्रधानमंत्री को भी घुसने की इजाजत नहीं होती है। सवाल है कि क्या एक शेड्यूल कास्ट के डीएम होने की वजह से उनको धमकाया जा रहा है, डराया जा रहा है? उन्होंने अपनी कार्रवाई की है, कानून की कार्रवाई की है, कोर्ट में फैसला होगा, लेकिन Nishikant Dubey लगातार ट्वीट करके उनको डरा धमका रहे थे और अब वो ट्वीट डिलीट करने लगे हैं। तो सोचिए, इस देश में जातिवाद का ये हाल है कि आप एसपी बन जाइए, डीएम बन जाइए, कलेक्टर बन जाइए, मंत्री बन जाइए, राष्ट्रपति बन जाइए, लेकिन जाति आपका पीछा नहीं छोड़ती। अब सोचिए, खेल को उल्टा कर दीजिए, अगर कोई एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी का नेता होता और कोई सवर्ण डीएम होता, उसके बाद क्या होता? पूरा खेल पलट जाता, मीडिया में हाय तौबा मचता। अगर कोई सांसद होता शेड्यूल का, शेड्यूल ट्राइब ओबीसी का, उसको अब तक इस्तीफा देना पड़ गया होता, किरकिरे होती से अलग। लेकिन क्या मजाल है कि कोई टीवी और अखबार इस पर बहस करेगा प्राइम टाइम।
लोकल अखबारों में जो खबरें छप रही है उसमें भी मंजूनाथ को ही दोषी जैसा महसूस कराया जा रहा है। एक अखबार ने जरूर लिखा है कि वहां Nishikant Dubey ने उत्पात मचाया। डीसी के जो देवघर हैं मंजूनाथ, उनको ही धमकाने लगे थे, देख लूंगा वाली भाषा थी उनकी ट्विटर पर। डीसी देवघर जो है वो शालीनता से जवाब दे रहे थे और सोशल मीडिया पर अभी वीडियो और ये तमाम ऑडियो के वायरल हो रहे हैं। कुछ पोस्ट पढ़ के सुनाता हूं। सांसद Nishikant Dubey ने देवघर एयरपोर्ट पर मचाया उत्पात। दिलीप मंडल ने इस अखबार के कटिंग को शेयर किया है। यात्रियों और दूसरे प्लेन की सुरक्षा को जोखिम में डालने और एयरपोर्ट पर गुंडागर्दी करने वाले BJP सांसद Nishikant Dubey गिरफ्तार कम होंगे। ये पता करना आवश्यक है कि क्या सांसद अपने बेटे और समर्थकों के साथ एयर ट्रैफिक कंट्रोल में घुसकर किसी घटना को अंजाम तो नहीं देने वाले थे। तो सोचिए आप। और he is an national threat, arrest Nishikant Dubey. Dilip Mandal आगे लिखते हैं, why did not Tiwari and Dubey just sit on Bulbul. Rohini Singh कह रही हैं कि अगर उनको जाना ही था, सोचिए वहां शाम में जो टाइमिंग थी उसके बाद से वहां कोई भी प्लेन टेक ऑफ नहीं हो सकता, उड़ नहीं सकता, लेकिन जबरदस्ती उड़ाया गया। पंडा Nishikant Dubey बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं कि जो दलित कभी उनके पुरखों के सामने खड़े नहीं होते थे उनमें से आईएएस आईएएस बन रहे हैं। तो सोचिए किस तरह से लगातार BJP एमपी के दो बेटे और समर्थकों को लेकर देवघर एयरपोर्ट के ट्रैफिक कंट्रोल में घुस गए, एटीसी भी नहीं जाती। तो सोचिए किस तरह से लगातार एक शेड्यूल कास्ट आईएएस को धमकाने की कोशिश की गई है, लेकिन न वो डरे न धमके और केस दर्ज करा दिया गया। और इस सोशल मीडिया पर सबसे ज्यादा आज की वायरल खबर है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी के लोगों को सोशल मीडिया का इस्तेमाल करना चाहिए। आप कल्पना कीजिए कि अगर आज सोशल मीडिया नहीं होता तो मंजूनाथ को दोषी ठहरा दिया जाता, रसूख का इस्तेमाल कर ट्रांसफर करा दिया जाता, कहीं दूर भेज दिया जाता। तो इस देश में एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी के लिए आप collector, SP, DM, CM, PM बन जाइए, आपका जाति पीछा नहीं छोड़ती है। लेकिन मैं फिर कह रहा हूं, जिस दिन आपने हिम्मत से जवाब देना सीख लिया, बस आपको ध्यान रखना है कि आप किसी भी तरह के अनकॉन्स्टिट्यूशनल काम ना करें। और ऐसे सोचिए, जाति के अहंकार में डूबे ये लोग सिर्फ और सिर्फ नियम कानून की धज्जियां ही उड़ा सकते हैं। तो Nishikant Dubey की लगातार किरकिरी हो रही है, लोग Nishikant Dubey की गिरफ्तारी की मांग कर रहे हैं। आपको बता दें, Nishikant Dubey BJP के एमपी हैं, Manoj Tiwari BJP के एमपी हैं, Kapil Mishra BJP के नेता हैं। और ये सब लोग जो झारखंड में एक मुस्लिम युवा ने जो इस तरह से एक, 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 एक बच्ची की हत्या कर दी थी और अब वो जेल में है, उस मामले को तूल देने गए थे। उसके बाद शाम में ये लोग इन्होंने जबरदस्ती की कि शाम होने के बाद वहां से चार्टर्ड प्लेन टेक ऑफ नहीं हो सकता है। और सवाल है कि कौन लोग चार्टर्ड प्लेन इनको देते हैं। आरजेडी ने सवाल पूछा है कि आखिर इनके पास से चार्टर्ड प्लेन आता कहां से है, सोचिए। तो सारे संसाधनों पर इन लोगों का कब्जा है, चाहे मीडिया हो, जुडिशियरी हो, कॉलेज यूनिवर्सिटी हो, बिजनेस हो, पॉलिटिकल पॉलिटिकल इन लोगों का कब्जा है। और कुछ गलती से एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी के लोग रिजर्वेशन से संसद में, रिजर्वेशन से एसपीडीएम बन जाते हैं, तो इन लोगों के पेट में दर्द शुरू होने लगता है। तो सोचिए, मंजूनाथ ने एक नई लकीर खींची है। वही एक और खबर बता रहा हूं, निर्मला सीतारमन तेलंगाना के दौरे पर हैं। वहां चावल के चावल बढ़ता है जो केंद्र से, उस पर प्रधानमंत्री की फोटो नहीं थी। उन्होंने डीएम को हड़का दिया, डीएम को जलील किया, बेइज्जत किया कि प्रधानमंत्री की तस्वीर कहाँ है। एक केंद्रीय मंत्री डीएम को हड़का रहे हैं तो दूसरी तरफ जो BJP के जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो एक दलित डीएम को इस तरह से व्यवहार कर रहे हैं। और सोचिए, अगर BJP शासित राज्यों में या गैर BJP शासित राज्यों में एक पुलिस वाले से किसी की नोकझोंक हो जाए और वो गैर BJP है, गैर सवर्ण है, तो किस तरह से उसको देशद्रोही साबित कर देते हैं। तो आप लोग की क्या प्रतिक्रिया है? क्या मंजूनाथ ने सही किया है? कानून का पालन कराना उनका कर्तव्य है, जिम्मेदारी है। और क्या Nishikant Dubey और Manoj Tiwari ने अपने रसूख, अपनी जाति का इस्तेमाल किया? और क्या Nishikant Dubey की गिरफ्तारी होनी चाहिए? ये सोशल मीडिया पर लोग सवाल पूछ रहे हैं। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जोड़ दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।